सड़कें himachalpradesh की भाग्य रेखाएँ हैं, लेकिन जब यही सड़कें खराब हो जाएँ तो लोग सवाल उठाते ही हैं। पिछले चार महीने से सेब सीजन खत्म होने के बाद गिरिपुल नौड़ी कुम्हारहट्टी सड़क की हालत इतनी दयनीय हो चुकी है कि सड़क में तीन से चार फुट गड्ढे पड़ चुके हैं। लोग तो अब यह भी कहने लगे हैं कि गोद भराई की रस्म की तरह गड्ढे भराई की रस्म भी की जानी चाहिए। सड़क की दयनीय हालत को लेकर जिला परिषद सदस्य मनोज वर्मा लगातार संबंधित विभागों से बैठक कर रहे हैं और उन्हें उसके बारे में शिकायत भी दी जा चुकी है, लेकिन अभी तक इसका कोई भी समाधान नहीं निकल पाया। जिला परिषद की बैठक में भी इस बात को मनोज वर्मा ने रखा था, लेकिन विभाग के अधिकारी इसमें कुछ भी कर पाने में सफल नहीं हो पाए हैं। जानकारी के मुताबिक गिरिपुल नौड़ी कुम्हारहट्टी सड़क में आधी सड़क राजगढ़ पीडब्ल्यूडी के डिवीजन के अंडर आती है और आधी सड़क सोलन के अधीन, लेकिन ये दोनों ही डिवीजन इस रोड को एनुअल मेंटेन नहीं कर सकते क्योंकि इस रोड के मेंटेनेंस का कार्य सरकार द्वारा एक प्राइवेट ठेकेदार को दिया गया है। वहीं इस बात को लेकर सलोगड़ा वार्ड से जिला परिषद सदस्य मनोज वर्मा ने बताया कि himachalpradesh में विकास के लिए स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार और सड़कें हैं, लेकिन सड़कों की हालत इतनी दयनीय है कि लोग रोड पर चलने से भी डर रहे हैं। यही हालात इन दिनों पिछले चार महीने से नौड़ी गिरिपुल कुम्हारहट्टी सड़क की है, जिसमें दो से तीन फुट गड्ढे पड़े हैं। कई बार इस रोड पर चलने से गाड़ियां खराब हो रही हैं तो कई बार यहां हादसे सामने आ रहे हैं। मनोज वर्मा ने पीडब्ल्यूडी विभाग की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाते हुए कहा कि न तो ओरछा घाट में पीडब्ल्यूडी का सब डिवीजन इस रोड की मरम्मत कर पा रहा है और न ही राजगढ़ पीडब्ल्यूडी डिवीजन इस रोड में कुछ कर सकता है, क्योंकि सरकार ने इस रोड के मेंटेनेंस का काम प्राइवेट ठेकेदार को दिया है, लेकिन वो कार्य नहीं कर रहा है। मनोज वर्मा ने कहा कि अब लोग अपने स्तर पर रोड को ठीक करना चाह रहे हैं। जिस तरह से गोद भराई की रस्म होती है, उस तरह से अब लोग इस सड़क पर गड्ढे भराई की रस्म करना चाहते हैं। मनोज वर्मा ने कहा कि प्रशासन इस मामले पर कड़ा संज्ञान ले ताकि आमजन को राहत मिल सके।
सड़क का विषय बहुत कई दिनों से आपको मालूम होगा कि एक सड़क सैंज पराला मंडी से लेकर चलती है जो कोटखाई की तरफ से आती है और गिरीपुल ओचघाट होती हुई शूलिनी यूनिवर्सिटी होती हुई और कुम्हारहट्टी तक जाती है। इस सड़क का बहुत ही एक रोचक किस्सा है जिसको मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें तीन डिवीजन जो हैं वो पीडब्ल्यूडी की पड़ती हैं, एक कसौली, एक हमारा सोलन का ओचघाट का सब डिवीजन और बाकी राजगढ़ के अंडर है। लेकिन इसकी एनुअल मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट सरकार द्वारा किसी प्राइवेट ठेकेदार को दिया गया है और प्राइवेट ठेकेदार ही इसकी नालियां और गड्ढों की सफाई और छोटा-मोटा जो भी पैचिंग वर्क होता है, रख-रखाव होता है, वो करता रहा। लेकिन अभी जब सेब सीजन गया है उसके बाद जब से ये ट्राले सेब लेकर हमारे इस रोड से चले हैं तो मैं देखने में आ रहा है कि जो हमारे क्षेत्र का एरिया है, जो गिरीपुल से मरयोग से आगे चल के हम ओचघाट और कुमारहट्टी तक ये सड़क जाती है, ये ट्राले चलने की वजह से, ओवरलोडिंग की वजह से इस सड़क में कम से कम दो दो चार चार फीट के गड्ढे जो है वो बन चुके हैं और एक दो जगह पे नहीं है, रेगुलर जगह पे है। बहुत सारी इस सड़क की दिक्कत है। रोज चलने वाले, कोई बाहर से आने वाले सब लोग हमारे को, लोगों को, अपने रिश्तेदारों को ये पूछते हैं कि ये सड़कों का हाल क्या बना रखा है, ये बदहाली क्यों है। लेकिन जहां तक हमारा विषय है, एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव होने के नाते हम इस विषय को सितंबर माह से लेकर अभी जनवरी आ गई है, ये विभाग के साथ उठाते रहे हैं और हमारे को ये बहुत ही आश्चर्य हुआ ये जानकर कि ओचघाट का जो पीडब्ल्यूडी का ऑफिस है उसके बाहर की जो सड़क है वो ओचघाट पीडब्ल्यूडी के एसडीओ के अंडर नहीं है, वो उसमें कोई भी कार्य नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि ठेकेदार के कहने पर सरकार द्वारा, पिछली सरकार द्वारा ये पूरी की पूरी डिवीजन उसकी कंट्रोलिंग वो राजगढ़ डिवीजन के अंडर डाल दी गई, एक्सिन राजगढ़ के। जन सेवक होने के नाते, एक चुने हुए प्रतिनिधि होने के नाते भी हमें ये लगने लगा है कि विभाग के अफसरों द्वारा कोई भी कार्रवाई हमारी बातों पे नहीं की जाती तो आम लोगों की बात पे क्या किया जाएगा। तो अब ये फैसला हमारे द्वारा लिया गया है कि या तो इन गड्ढों में जो जहां पर जल भराव हो रहा है कोई हम जल क्रीड़ाओं के लिए कोई आयोजन करें, या फिर लोगों द्वारा एक प्रस्ताव और भी हमारे को दिया जा रहा है कि एक दिन हम जो है इसकी जिस जिस तरह से गोद भराई जाती है ना, गोद भराई होती है, उस तरह से इन गड्ढों के भरने के लिए एक अभियान चलाएं और जनता का सहयोग से फिर उसमें मिट्टी जो है वो लाकर हम स्वयं ही इसको भरे एक स्वयंसेवक के रूप में, क्योंकि विभाग द्वारा तो इस सड़क की कोई देखभाल की नहीं जा रही और ये बहुत दयनीय स्थिति है।
News desk, N1Live.